हेलो नमस्कार दोस्तों, अभी भी मौसम विभाग ने मध्य प्रदेश को लेकर एक रेड अलर्ट, हाई अलर्ट जारी किया गया है। मध्य प्रदेश के इन जिलों में भारी से भारी बारिश होने की संभावना। अगले 24 से 48 घंटों के दौरान भारी मौसम में बदलाव और बूंदाबूंदी के साथ भारी बारिश होगी। और बताया जा रहा है कि शहडोल, जबलपुर, रीवा, उज्जैन एवं इंदौर संभाग के जिलों में अनेक स्थानों पर भारी बरसात होगी। वहीं साथ में भोपाल और सागर, ग्वालियर, चंबल संभाग में भारी से भारी खरगोन, झाबुआ, बड़वानी, बुरहानपुर, अलीराजपुर एवं नीमच में भी भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। और कई जगहों पर दोस्तों गर्मी से पूरी तरह से राहत मिलेगी। आपके यहाँ पर कैसा रहेगा मौसम, कब आपके यहाँ पर बारिश होगी, पूरी जानकारी बताऊंगा। तो आप जो है इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, साथ में इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, मध्य प्रदेश में लंबे समय से झमाझम बारिश का इंतजार कर रहे लोगों का इंतजार अब खत्म होने वाला है, क्योंकि दोस्तों बताया जा रहा है कि लगभग जो है एक सप्ताह सूखा बीतने के बाद जो है पिछले दो दिनों से राजधानी में बादल छाए हुए भोपाल में दिखाई दे रहे हैं, लेकिन बरस नहीं रहे। मौसम विभाग के मुताबिक मानसून के आगे बढ़ने की परिस्थितियां अनुकूल होने लगी और वर्तमान में अलग अलग स्थानों पर तीन वेदर सिस्टम बने हुए हैं। इसके प्रभाव से दोस्तों राजधानी सहित कई जिलों में झमाझम बारिश का दौर शुरू हो सकता है। मौसम विभाग ने जानकारी देते हुए बताया कि वर्तमान में अलग अलग स्थानों पर बने चार वेदर सिस्टम के कारण मध्य प्रदेश में तेज बौछारें के साथ भारी बौछारें पड़ने की संभावना अगले चौबीस घंटों के दौरान। उत्तर पश्चिमी राजस्थान से उत्तरी मध्य प्रदेश से होकर बंगाल की खाड़ी तक एक ट्रफ रेखा बनी हुई है और उड़ीसा पर हवाओं के ऊपरी भाग में चक्रवात बना हुआ है और पूर्वी पश्चिमी ट्रफ विदर्भ से होकर गुजर रही है। और बताया जा रहा है कि आज बंगाल की खाड़ी में एक कम दबाव का क्षेत्र बन रहा है, जिसकी वजह से चार वेदर सिस्टम जो है अच्छी बरसात होने की संभावना जताई जा रही है पूरे मध्य प्रदेश में। मौसम विभाग ने जो है अनुमान के मुताबिक इंदौर में आज भारी बूंदाबूंदी और बताया जा रहा है कि दो दिनों तक झमाझम बारिश हो सकती है। और यही नहीं दोस्तों, यहां पर भी भारी बारिश का अलर्ट है। आपको बता दूं अगले दो दिनों के दौरान जो है ना शहडोल, जबलपुर, रीवा, उज्जैन एवं इंदौर संभाग के जिलों में अनेक स्थानों पर भारी बरसात होगी और भोपाल और साथ में नर्मदापुरम और सागर और ग्वालियर, चंबल संभाग में भारी बरसात होने की संभावना है। वहीं खरगोन, झाबुआ, बड़वानी, बुरहानपुर, अलीराजपुर एवं नीमच में भी भारी बरसात की चेतावनी जारी की गई मौसम विभाग के द्वारा। वहीं दोस्तों मध्य प्रदेश में बहुत ही अच्छी बारिश की संभावना है और अगले दो से चार दिनों के दौरान मध्य प्रदेश में पूरी तरह से मौसम बदलने वाला है। वही दोस्तों बात करें आज के घर बैठो जीतो इनाम में, तो आज का सवाल है दोस्तों आपके पास कौन से कंपनी का फोन है, यानी कि आपके पास Redmi, Realme, Nokia, Oppo, Vivo, Samsung या एप्पल या अन्य कौन सी कंपनी का जो है आपके पास फोन है, कमेंट करके बताइए। और कमेंट करने वाले लकी विनर को मिलेगा तीन महीने के लिए Jio, Airtel, Idea, Vodafone recharge बिल्कुल फ्री। तो जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए कि आपके पास कौन से कंपनी का फोन है। वहीं दोस्तों मध्य प्रदेश में करीब दस दिनों के अंतराल के बाद मानसून एक बार फिर से सक्रिय हो गए और राज्य के कई हिस्सों में हल्की से भारी बारिश हुई है, जिससे दोस्तों पारा भी नीचे चला गया। लोगों को उमस भरे मौसम से थोड़ी राहत मिली है। मौसम विभाग ने बताया कि अगले दो से चार दिनों के दौरान और भी ज्यादा हमें भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है। मानसून थोड़े विराम के बाद अब धीरे धीरे मध्य प्रदेश पर सक्रिय हो रहा है। अरब सागर से दक्षिण पश्चिमी हवाएं उठ रही है, जिसकी वजह से दोस्तों पूरे राज्य में झमाझम बारिश की संभावना जताई जा रही है। बीते 24 घंटों के दौरान भी जो है कई जगहों पर, कई शहरों में भारी मौसम में बदलाव देखने को मिला और भारी बारिश भी हुई कुछ जगहों पर। और मध्य प्रदेश में जो है आज भी जो है झमाझम बारिश हो रही है कई जगहों पर। मध्य प्रदेश में दोस्तों जो है बताया जा रहा है कि अगले दो से चार दिनों के दौरान तो मौसम बदल रही है और मानसून सक्रिय होने के साथ साथ जो है बताया जा रहा है कि कई जिलों में काफी ज्यादा बारिश जो है ज्यादा देखने को मिल रही है। मौसम विभाग के अनुमान के मुताबिक जो है सभी संभाग जैसे कि इंदौर, रीवा, उज्जैन, शहडोल, जबलपुर, होशंगाबाद, भोपाल, सागर, ग्वालियर, चंबल संभाग के जिलों में कहीं कहीं पर बौछारें पड़ने की संभावना है। वहीं खरगोन, बड़वानी, बुरहानपुर, अनूपपुर, नीमच और झाबुआ में भी भारी बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। इसके अलावा सभी भागों में बिजली चमकने के साथ साथ सोलह किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलने के अनुमान है। और बंगाल की खाड़ी से सिस्टम बनने से भोपाल, इंदौर सहित पूरे मध्य प्रदेश में तेज बारिश की संभावना जताई जा रही है। मौसम विभाग ने बताया कि दोस्तों कई जगहों पर भारी मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा और अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान मध्य प्रदेश में झमाझम बारिश का दौर जो है लगातार जारी रहने की संभावना और भी ज्यादा हमें देखने को मिल सकती है। और दोस्तों आपको बता दूं आज से जो है अगले पांच दिनों के दौरान भारी बारिश की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार जो है इंदौर, रीवा, उज्जैन और साथ में शहडोल, जबलपुर, होशंगाबाद, भोपाल, सागर, ग्वालियर, चंबल और संभाग में हल्की से भारी बारिश की संभावना है। वहीं गुना, अशोकनगर, ग्वालियर संभाग में बिजली चमकने के साथ ही तेज हवाएं और तेज भारी बारिश के जो है आसार जताए जा रहे हैं। अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान भारी से भारी बारिश की उम्मीद जो है हमें देखने को मिलने वाली है। दोस्तों बात करें पिछले चौबीस घंटों के दौरान कहां पर कितनी बारिश हुई तो आपको बता दूं सीधी में बाईस पॉइंट छह मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। सिवनी में दोस्तों जो है इक्कीस पॉइंट चार मिलीमीटर बारिश देखने को मिली और वहीं दोस्तों सागर की बात करें तो पंद्रह मिलीमीटर बारिश देखने को मिली। छिंदवाड़ा में दोस्तों बारह पॉइंट छह एम एम यानी कि बारह पॉइंट छह मिलीमीटर बारिश देखने को मिली। जबलपुर में सात पॉइंट आठ मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। होशंगाबाद में दोस्तों लगभग पांच पॉइंट छह मिलीमीटर बारिश हुई है और रीवा में चार पॉइंट छह मिलीमीटर बारिश देखने को मिली। नौगांव में दोस्तों दो पॉइंट दो मिलीमीटर बारिश हुई है। भोपाल सिटी में एक पॉइंट नौ मिलीमीटर बारिश देखने को मिली। दमोह में दोस्तों एक पॉइंट जीरो जो है मिलीमीटर बारिश हुई है। रायसेन में जीरो पॉइंट छह जो है एम एम बारिश रिकॉर्ड की गई और भोपाल और मंडला में भी काफी ज्यादा जगहों पर अच्छी बारिश देखने को मिली। अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान भी इन जिलों में काफी ज्यादा मौसम बदलता हुआ नजर आ रहा है और भारी से भारी बारिश की संभावना जो है हमें देखने को मिलने वाली है। वही दोस्तों एक एक जिले की बात करें तो मैं आपको बता दूं अगले चौबीस घंटों के दौरान उज्जैन में जो है ना भारी से भारी बारिश के संकेत है। लगभग पूरे एक सप्ताह के दौरान उज्जैन में काफी अच्छी खासी बारिश और तीन दिनों तक भारी बारिश के साथ बिजली चमकने के अनुमान जो है बहुत ही ज्यादा आसार जताए जा रहे हैं। वहीं दोस्तों भोपाल के साथ साथ जो खंडवा की बात करें तो खंडवा में आज जो है फीका मौसम है, लेकिन दोस्तों अगले पांच दिनों तक बहुत ही ज्यादा बारिश होगी खंडवा मध्य प्रदेश में और काफी ज्यादा बारिश होने की संभावना है। दोस्तों अगर आप भी खंडवा में रहते तो आपके यहाँ पर अभी तक बारिश हुई है नहीं, मौसम आपके यहाँ पर कैसा है कमेंट करके जरूर बताना। देवास मध्य प्रदेश की बात करें तो आज देवास में भारी से भारी बारिश हो रही है और अगले चौबीस घंटों तक भारी बारिश होगी, लेकिन दोस्तों फिर दो दिन थोड़ी सी बारिश में कमी आएगी, लेकिन आने वाले गुरुवार और शुक्रवार को जो है ना भारी से भारी बारिश के संकेत जो है हमें देखने को मिलने वाले हैं। वहीं दोस्तों बात करें राजगढ़ की तो राजगढ़ में भारी बारिश के अनुमान बहुत ही कम है। आज जो है काफी ज्यादा जगहों पर तो गर्मी भी रिकॉर्ड की गई है, लेकिन दोस्तों भले ही गर्मी हो लेकिन बादलों की आवाजाही भी काफी अधिक है और तापमान जो है ना जहां पर 40 के ऊपर रहता था वो अब गिर कर डायरेक्ट 36 के नीचे आ गया राजगढ़ में और पूरे एक सप्ताह तक तापमान में भारी गिरावट की दर्ज की जाएगी और लगभग 35 के नीचे तापमान रहेगा और छिटपुट बारिश के अनुमान बहुत ही अधिक देखने को मिलेगा। शाजापुर में दोस्तों पूरे एक सप्ताह के दौरान छिटपुट बारिश के अनुमान है, भारी बारिश नहीं होगी, लेकिन मौसम बहुत ही ठंडा है। तैंतीस के ऊपर तापमान बिल्कुल भी नहीं जाने वाला और काफी ज्यादा ठंडा सुहावना मौसम रहेगा शाजापुर का। सीहोर मध्य प्रदेश की बात करें तो आज छिटपुट बारिश हुई, लेकिन दोस्तों अगले चौबीस घंटों के दौरान जो है ना भारी से भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है और सीहोर में अगले आठ दिनों के दौरान लगभग छिटपुट बारिश होगी, लेकिन भारी बारिश सिर्फ चौबीस घंटों के दौरान भी देखने को मिलेगी और तापमान तैंतीस और बत्तीस के ऊपर बिल्कुल भी नहीं जाने वाला है। वहीं दोस्तों रायसेन की बात करें तो रायसेन में आज फीका फीका सूखा मौसम दिखाई दे रहा है, लेकिन बाकी जिलों में बारिश की वजह से रायसेन में भी तेज ठंडी हवाएं चल रही है। अगले चौबीस घंटों के दौरान छिटपुट बारिश के अनुमान है। फिर दोस्तों दो दिन फिर से जो अड़तालीस घंटों के दौरान थोड़ा तापमान में गिरावट आएगी और दोस्तों फिर बारिश जो है अगले गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार को देखने को मिलेगी। फिर मौसम शुष्क हो जाएगा, यानी कि दोस्तों भारी बारिश की उम्मीद रायसेन में बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन मौसम काफी ठंडा सुहावना जो है एक दिन छोड़ एक दिन चलता रहेगा। वहीं दोस्तों छिंदवाड़ा में अभी छिटपुट बारिश हो रही है, लेकिन अगले चौबीस घंटों के दौरान भारी से भारी बारिश के अनुमान और तापमान लगभग पूरी तरह से गिरकर तीस के नीचे आ जाएगा। दोस्तों दोपहर के समय में भी जो है अगले सात दिनों के दौरान तापमान पूरी तरह से गिरा रहेगा और छिंदवाड़ा में भारी बारिश की उम्मीद है। एक दिन छोड़ दो दिन भारी बारिश, ऐसा मौसम का सिलसिला जो है छिंदवाड़ा में चलता रहेगा। वहीं दोस्तों इंदौर में दो से चार दिनों के दौरान भारी बारिश के संकेत है, पूरे लगभग एक सप्ताह भारी बारिश होगी, जिसमें दोस्तों दो दिन भारी बारिश, फिर जो है आने वाले चौबीस घंटों से अड़तालीस घंटों के दौरान थोड़ी बारिश में कमी जरूर आएगी, लेकिन दोस्तों बारिश का सिलसिला लगातार जारी रहेगा। भोपाल की बात करें दोस्तों, भोपाल में मौसम ठंडा सुहावना है, लेकिन अगले चौबीस घंटों के दौरान भारी बारिश की उम्मीद जताई जा रही है। वहीं दोस्तों कटनी मध्य प्रदेश की बात करें तो कटनी में दो दिनों तक काफी बादल छाए रहेंगे, फिर तीन दिन भारी बादलों की वजह रहेगी, लगभग पांच दिन के बाद ही बारिश की उम्मीद है कटनी में। मंदसौर में दोस्तों लगभग सात दिनों के बाद दौरान जो छिटपुट के साथ अच्छी बारिश होगी। और दतिया मध्य प्रदेश की बात करें तो आज भारी गर्मी पड़ रही है, लेकिन अगले चौबीस घंटों से मौसम बदलेगा, लेकिन गर्मी का सिलसिला लगातार जारी रहेगा। भले ही दोस्तों बारिश हो जाए, लेकिन कटनी में जो है भारी गर्मी पड़ रही है। ग्वालियर में दोस्तों आज भारी गर्मी का प्रकोप है, लेकिन अगले चौबीस घंटों से जो है भारी बारिश होगी, कई जगहों पर छिटपुट भी होगी, लेकिन दोस्तों गर्मी से जो है राहत बहुत ही कम मिलेगी। उमस भरी गर्मी जो है बारिश के बाद भी हमें देखने को मिलने वाली है। भिंड मध्य प्रदेश में दोस्तों एक सप्ताह के दौरान जो है आज भारी गर्मी है, लेकिन अगले चौबीस घंटों के दौरान तापमान जो है पैंतीस के नीचे आने की उम्मीद जताई जा रही है। और छतरपुर में दोस्तों बारिश की उम्मीद बहुत कम है, गर्मी काफी ज्यादा है, लेकिन एक सप्ताह के अंदर राहत जरूर मिलेगी। तो ये था मध्य प्रदेश का मौसमी सिस्टम। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।